भाष्यकृतौ वंदे भगवन्तव पुनः पुनः। वल्लभाचार्य दिव्याज्ञा प्रतिवासर मुज्ज्वला दिगंत व्यापिनी भूया सा हि लोकहितैषिणी। सर्वदेश दशाकाले अव्याहृत पराक्रमा। वल्लभाचार्य दिव्याज्ञा वर्धतामभिवर्धताम्। पुरुषोत्तम सम्मूलाम् श्रीवैश्वानरमध्यमाम् अस्मदाचार्यपर्यन्ताम् वंदे गुरु परम्पराम्। नत्वा श्रीवल्लभाचार्यान् पुष्टिमार्गोपदेशकान् विठ्ठलेशान् गुरुन् स्तौमि बालकृष्ण मम प्रभुन्। श्री कृष्णाय नमः, श्री गुरुभ्यो नमः। उपस्थित समस्त प्रियजन, वाल्लभीय जन, वैष्णवजन, आप सब भगवदीय जनों का मैं गोस्वामी गोविंद राय हमारे सब सत्संग सत्र में, जूमांतर्गत सत्संग सत्र में, फेसबुक लाइव की इस हमारी वार्ता जी के सत्संग की सभा में मैं गोस्वामी गोविंद राय पुनश्च आपका एक बार खूब खूब स्वागत करता हूं। आज बड़ा ही पावन दिन है। आज संप्रदाय में द्वितीय निधि श्री विठलनाथ जी का पाटोत्सव है और हमारे द्वितीय निधि श्री विठलनाथ जी नाथद्वारा में विराजमान हैं। आद्य द्वितीय पीठाधीश्वर श्री गुसाई जी के द्वितीय आत्मज श्री गोविंद राय जी के, उनके तदात्मज श्री कल्याण राय जी के तथा उनके पुत्र रत्न ऐसे सुनाम धन्य शिक्षा सागर, भाव सागर हमारे श्री हरिराय महाप्रभु जी के संसेव्य भगवान श्री विठलनाथ जी, जो आप स्वामी सेवक संघ वे के आप जो पधारे श्रीमहाप्रभुजी के घर, सो श्री गुसाई जी के यूं तो प्रादुर्भाव के दिवस ही, श्री गुसाई जी के प्रागट्य के दिन ही आपका पधारना हुआ है श्रीमहाप्रभुजी के सदन में, लेकिन आज प्रसिद्ध पाटोत्सव श्री विठलनाथ प्रभु का आज माना जाता है और बधाई के दिन ऐसे चल ही रहे हैं श्रीमहाप्रभुजी के उत्सव के। तो आज बड़ा पुण्य दिवस है, संप्रदाय में एक उत्सव है। संप्रदाय के जितने भी लोग यहाँ उपस्थित हैं, मैं उनको खास ये बात कहना चाहूंगा कि आप यदि हमारी टिप्पणी को देखें तो जो मूल अपने यहाँ से श्रीनाथ द्वारा से प्रधान पीठस्थ वल्लभ संप्रदाय की प्रधान पीठ से जो प्रतिवर्ष टिप्पणी जी प्रकाशित होती है, उसमें काफी महानुभाव आचार्यों के और निधि स्वरूपों के पाटोत्सव की नोंद होती है। और विशेष करके क्योंकि प्रधान पीठ से वो प्रकाशित होती है तो तिलकाय, तिलकायत महाराज की तो पूरी परंपरा के उत्सव तथा जन्मदिन उसमें दिए ही होते हैं। लेकिन विशेष करके वहां पे ध्यातव्य वस्तु ये है कि कुछ उत्सव और कुछ पाटोत्सव ऐसे हैं कि जो किसी एक घर को बिलोंग नहीं करते। ऐसा नहीं है कि केवल श्री गिरधर जी के घर को ही मनाना, कि श्री गोविंद राय जी के घर को या घनश्याम जी पर्यंत ही किसी घर को मनाना। तो यहाँ मैं दो चीजों का खुलासा करूंगा अपने विषय में जाने के पहले। क्या आप ध्यान दोगे कि एक खाली नोंद का उत्सव अपने आता है। नोंद मतलब आपको स्मरण रहे कि महाप्रभु जी ने जिन आदि वैष्णवाचार्य श्री विष्णु स्वामी के शुद्धाद्वैत मत को स्वीकारा, मैं ब्रह्मवाद भी नहीं कहूंगा, विशेष करके शुद्धाद्वैतवाद जो है, शुद्धाद्वैतवाद जो मत है वो आदि वैष्णवाचार्य श्री विष्णु स्वामी जी का मत है। विष्णु स्वामी जी जो हैं वो आप स्वयं श्री शुकदेव जी की शिष्य अथवा प्रशिष्य परंपरा में हैं, शुकदेव जी की। मतलब जो श्री शुकदेव जी आप स्वयं व्यास जी की पुराण पाठशाला में आप पढ़े, जिनके पीछे श्रीमद् भागवत जी को धारण करने के लिए शुकामृत रूप व्यास जी भी उनसे, उनके मुख से सुनने के लिए जिन शुकदेव जी के पीछे भगवान बादरायण वेदव्यास भगवान के ज्ञान कला अवतार जिन श्री लीला शुक के पीछे भागे, ऐसे हमारे शुकदेव जी की शिष्य प्रशिष्य परंपरा में आदि वैष्णवाचार्य श्री विष्णु स्वामी जी आते हैं। और उन्हीं विष्णु स्वामी जी ने परोक्ष रूप से शुकदेव जी के पास ये अध्ययन किया। मतलब शुकदेव जी ने परोक्ष रूप में, और जो प्रत्यक्ष हुए भी तो केवल विष्णु स्वामी जी को ही हुए, उन्होंने ये शुद्धाद्वैत रुद्र संप्रदाय जो जिनका उन्होंने प्रवर्तन किया, लेकिन कालक्रम के कारण और कालक यूं कहूं उनके काल पचती धीमताम, बहुत काल व्यतीत हो जाने के कारण उनके संप्रदाय का कोई भी सत साहित्य ग्रंथ रूप में प्राप्त नहीं होने के कारण केवल मंत्र परंपरा और मंत्र रहस्य ही गोपाल जी का, वो भी विशेष करके गोपाल तापनीय उपनिषदोक्त, मतलब गोपाल पूर्व तापनीय और गोपाल उत्तर तापनीय, ये इसका विस्तृत पूरा वर्णन श्री वल्लभ दिग्विजय में है कि किस प्रकार से मंत्र संप्रदाय, मंत्र विद्या, मंत्र रहस्य सहित सांगोपांग आठ अंगों सहित संप्रदाय को केवल जिसमें कोई प्रकार के ग्रंथ उपलब्ध नहीं थे, पर सिद्धांत और वाद का नाम शुद्धाद्वैतवाद था, रुद्र भगवान रुद्र द्वारा प्रवर्तित, महादेव जी द्वारा प्रवर्तित, उस मत को बिल्व मंगलाचार्य ने श्रीमहाप्रभुजी को समर्पित किया, आ, उसका आचार्य तिलक किया। सचित्र सर्वोत्तम आदि में भी ये बहुत विस्तार से चित्र सहित ये सब प्रक्रिया दी हुई है, किस प्रकार से ये घटनाक्रम घटा। तो उन आदि वैष्णवाचार्य श्री विष्णु स्वामी जी का प्राकट्योत्सव, विष्णु स्वामी प्राकट्योत्सव के रूप में एक नोंद केवल जन्माष्टमी के एक दिन प्राक सप्तमी को, जिस दिन अपने यहाँ छठी जी का उत्सव अपन मनाते हैं, ठाकुर जी का छठी पूजन नहीं, छठी पूजन तो अपन नंद महोत्सव के दिन सुबह करते हैं, लेकिन छठी जी का उत्सव जिनको कहते हैं वो सप्तमी के दिन विष्णु स्वामी प्राकट्योत्सव आता है। ये नोंद का उत्सव है, खाली अपने को स्मरण होना चाहिए। जैसे गुरु पूर्णिमा, व्यास पूर्णिमा, कचौड़ी पूनम, आप बहुत नामों से उसको जानते हैं। जैसे हमने व्यास पूर्णिमा इत्यादि हम मनाते हैं, ये भी नोंद के पर्वात्मक उत्सव हैं। और पर्व जो बड़े बड़े आते हैं जैसे अक्षय तृतीया, अक्षय नवमी, मेष संक्रांति, मकर संक्रांति, इन सब की डिटेल्स तो होती ही है, लेकिन बहुत वैष्णवों का ध्यान जाता भी है, लेकिन वैष्णव कभी पूछते नहीं, क्योंकि जिज्ञासा लोगों में खत्म हो चुकी है। और कभी-कभी ऐसा भी होता है कि पूछें तो किससे पूछें, तो ये दोनों चीजों को मिला के होता है। तो मैं खाली इतना कहना चाहूंगा, बहुत जगहों पे आपने देखा होगा कि अमावस्या पे, पूर्णिमा पे और एकम पे लिखा होता है इष्टि, टिप्पणी जी में लिखा होता है इष्टि। वो इष्टि का सीधा अर्थ होता है कि इसका अपने से, अपने मतलब सामान्य साधारण वैष्णव जनों से या ब्राह्मण वैष्णव ब्राह्मणों से कोई संबंध नहीं है, ये अग्निहोत्रियों के लिए दिया होता है। और क्योंकि प्राचीन समय में संप्रदाय में हर दूसरा ब्राह्मण प्राय अग्निहोत्री होता था, तो उसको अपनी, अपने प्रायश्चित होम कब करने, मतलब पूरे एक पक्ष में प्रतिपदा एकम से लेकर और अमावस्या तक, या प्रतिपदा एकम से लेकर और पूर्णिमा तक, अगर उससे कोई भी प्रकार का काल लोप या कर्म का लोप हुआ है अग्निहोत्र आदि में, तो वो उसकी प्रायश्चित आहुति का होम करके कब वो संपूर्ति करे, तो उसकी एक नोंद दी जाती थी कि इस पक्ष की पक्षिणी इष्टि कब है। इष्टि मतलब कौन से दिन तुमको ये इष्टि होम करना, तो वो अग्निहोत्रियों के लिए वो व्यवस्था दी गई है टिप्पणी में कि आज भी जो पुष्टि मार्ग में भगवत कृपा और भगवान वैश्वानर साक्षात अग्नि स्वरूप श्रीमहाप्रभुजी कृपा से जो अग्निहोत्री ब्राह्मण शेष रहे हैं, उनको सौकर्य हो कि हमारी संप्रदाय की पद्धति से मतानुसार, मतलब जैसे हमने साधन दीपिका और साधन प्रकरण में भी ये चीज देखी थी कि श्री गोपीनाथ जी ने भी हमको आज्ञा की कृत्वा स्मार्ताग्नि धारणम, तो चाहे किसी ने श्रौताग्नि धारण की हो या किसी ने स्मार्ताग्नि धारण की हो, पर जो भी साग्नि चित्त सोमयाजी हैं अथवा केवल साग्नि चित्त अग्निहोत्री ब्राह्मण हैं, उनको भी सांप्रदायिक विधान देता है कि आप इस दिन अपना इष्टि कर्म का होम कर सकते हो, इसका यज्ञ आप उस दिन कर सकते हो। देखो ये सब बहुत ज़रूरी है। मतलब अग्निहोत्रम तथा दर्श पौर्णमास्य पशुस्तथा चातुर्मास्यानि सोमश्च क्रमात् पंच विधो हरि। ये सब यज्ञ रूपो हरि ही पूर्व कांडे, जो यज्ञ रूप हरि विराज रहे हैं, उनका भी यजन किसी को यदि कर्मकांडीय पद्धति से वैदिक मार्गगामी होके भी करना हो तो संप्रदाय में उसके लिए भी व्यवस्था दी गई है। इसलिए इस हर पक्ष में आप देखोगे दो बार कम से कम या तीन बार, चार बार प्राय नहीं होता है, एकम अमावस्या एकम प्रतिपदा, उनमें ऐसा देख के समय और इष्टि रखी जाती है। तो वो टिप्पणी में आज तक 500 वर्ष से मतलब श्री गुसाई जी के काल से ये टिप्पणी जी प्रारंभ हुई है छपना। मतलब पहले तो लिख के बांटी जाती थी जब प्रिंटिंग प्रेस नहीं हुआ करती थी, लेकिन जब से प्रेस आई तब से ये इष्टि की और सब चीज़ की डिटेल्स पंचांग में आ रही हैं, टिप्पणी में भी आ रही हैं। श्रीनाथ जी का तो बड़ा खाता है भगवत कृपा से, वहाँ आज भी हमारे खुद के प्रिंटिंग प्रेस से, मतलब संप्रदाय की प्रिंटिंग प्रेस से श्रीनाथ पंचांग भी प्रकाशित होता है। बहुत कम लोग उसको लेते हैं क्योंकि लोगों को जल्दी से पंचांग पढ़ना ही आजकल नहीं आता है कि पंचांग कैसे देखना, लेकिन जैसे केवल टिप्पणी जी छपती है, टिप्पणी से वो उपयोगी ज्यादा है, और पंचांग जो है वो कर्मकांड अथवा जिसको थोड़ी ज्योतिष में रुचि हो और आगे मतलब हिंदू कैलेंडर में जिसको रुचि हो उनके लिए वो सब डिटेलिंग भी वहाँ पे दी होती है। तो श्रीनाथ पंचांग भी नाथद्वारा से प्रकाशित होता है और वहाँ पंचांग सदस्य भी होती है भगवत कृपा से अद्यावधि के, जहाँ पे आगामी पांच साल के पंचांग, दस साल के पंचांग और टिप्पणी जी बनाए जाते हैं। तो ये बड़ा एक सौभाग्य संप्रदाय का, ये नाथद्वारा विद्या विभाग के अंतर्गत ये सब गतिविधि चलती हैं। वैष्णव जब नाथद्वारा जाएं तो श्रीनाथ जी के दर्शन के बाद ये सब चीजों का भी दर्शन करें, लाभ लें, उनको बड़ा आनंद आएगा। आज हमारा विद्या विभाग भगवत कृपा से राष्ट्रभाषा में, भारतीय राष्ट्रभाषा में, हिंदी भाषा में इतना साहित्य प्रकाशित करता है कि संप्रदाय का शायद ही कोई ऐसा लोक कल्याण का या जन कल्याण का ग्रंथ हो कि जो वहां पे उपलब्ध न होता हो। तो छोटे-छोटे प्रबंध, निबंध, प्रकरण प्रकरण ग्रंथों के साथ सभी प्रकार के हिंदी में ग्रंथ नाथद्वारा से प्रकाशित हो रहे हैं। आप सब वैष्णव लाभ लें। आज श्री विट्ठलनाथ जी नाथद्वारा में स्थित ऐसे हमारे निधि स्वरूप के पाटोत्सव के दिन मैं आपको ये कह रहा हूं, तो उसमें कुछ नौंद उत्सव है। तो जैसे विष्णु स्वामी प्राकट्योत्सव है, उसके बाद आप देखोगे तो श्री जगत गुरु महाप्रभु श्रीमद वल्लभाचार्य जी चरण की जयंती, गोपीनाथ जी की जयंती, गोपीनाथ जी के तत्पुत्र पुरुषोत्तम जी का उत्सव, उसके बाद श्री गुसाई जी, गुसाई जी के सात बालक और इनसे इतर, मतलब गुसाई जी के श्री गिरधर जी से लेके घनश्याम जी पर्यंत के बालकों से इतर एक हमारे पूर्वज श्री काका वल्लभ जी का उत्सव, एक श्री हरिराय महाप्रभु का उत्सव, एक श्री हरिराय महाप्रभु के पिता श्री कल्याण राय जी, कल्याण राय जी का भी उत्सव खास मनाया जाता है। क्यों मनाया जाता है? क्योंकि बहुत कम लोगों को पता है कि गिरधर जी को पुत्र बाद में हुए, पहले श्री गोविंद राय जी को पुत्र हुए, तो इसलिए गुसाई जी के ज्येष्ठतम पौत्र के रूप में भी कल्याण राय जी को इतिहासकार बताते हैं कि गिरधर जी के बच्चे बाद में हुए हैं, पहले श्री गोविंद राय जी को आत्मज हुए और गोविंद राय जी के जब कल्याण राय जी हुए सो वार्ता में प्रसिद्ध है कि श्रीनाथ जी ने स्वयं श्री गुसाई जी को बधाई दी कि आज गोविंद के कल्याण भयो है। तो नामकरण भी श्रीनाथ जी बाबा ने ही उनका कर दिया। तो वो श्री कल्याण राय जी का उत्सव, श्री हरिराय महाप्रभु का उत्सव, हमारे पूर्वज श्री काकावल्लभ जी का उत्सव, ये कुछ उत्सव ऐसे हैं कि जो तिलकायत परंपरा से इतर भी कुछ महानुभावों के उत्सव रखे गए हैं। उसी प्रकार से आप ध्यान दोगे तो सातों निधि और आठवें <clears throat> श्री मुकुंद राय जी का पाटोत्सव इस प्रकार से वहां पे स्पष्ट दिया हुआ है। तो मथुराधीश के पाटोत्सव की नोंद, श्री विठलनाथ जी के पाटोत्सव की नोंद, श्री द्वारकाधीश प्रभु के, श्री गोकुलनाथ जी और गोकुल चंद्रमा जी का पाटोत्सव एक साथ आता है। फिर बाद में श्री मदन मोहन जी के पाटोत्सव की नोंद रहती है। उसी प्रकार श्री बालकृष्ण जी को पाटोत्सव शरद के <clears throat> दो दिन पूर्व तेरस के दिन, और फिर बाद में वसंत पंचमी के एक दिन पूर्व श्री मुकुंद राय जी का पाटोत्सव। तो ऐसे आप देखोगे तो नौ निधियों के श्रीनाथ जी के पाटोत्सव से इतर इन इन सब भगवत स्वरूपों के पाटोत्सव की भी नोंद है। आप ध्यान दो तो ये सब और कोई नहीं है, ये वही है सब स्वरूप जिनको हम रोज सुबह श्री गोवर्धन नाथ पाद युगल मय्यंग वीण प्रियम से प्रारंभ करके स्वीय प्रभुंश्च स्मरेत तक हम नित्य स्मरण करते हैं। तो ऐसा नहीं है कि मैं प्रथम घर का बालक हूं तो मैं क्या करूं विठलनाथ जी का पाटोत्सव मना के, कि मैं क्या करूं द्वारकाधीश के पाटोत्सव का बधाईवाद दे के, नहीं, ऐसा ये विचार नहीं करना चाहिए। ऐसी लघुता ग्रंथि से युक्त होने के कारण ही संप्रदाय प्रतिदिन आदि भौतिक जगत में पतन की ओर जा रहा है। उसकी आध्यात्मिकता और आधिदैविकता का लोप इसीलिए हो रहा है क्योंकि हम हर चीज से डिस्कनेक्ट अपने आप को कर लेते हैं कि हमें ये घरना सेवक न थी, हमें ये घरना वैष्णव न थी, हमारा गुरुदेव आ, हमारा गुरुदेव ते। तो ये सब गुरुदेवों का जो आप लोग चूज करने लग गए और चॉइसेस से अपना गुरु घर मानने लग गए हो, ये सब चीजों के कारण संप्रदाय बड़ा गर्त की ओर जा रहा है। संप्रदाय में एक ही गुरु हैं और वो हैं श्रीमहाप्रभुजी, और महाप्रभु जी के ही तदात्मज द्वय श्री गोपीनाथ जी, श्री गुसाई जी, और उनका ही ये पूरा घर है, ये उनका ही पूरा वंश है। वल्लभ कुल परिवार की जय, इस प्रकार से ही प्राचीन वैष्णव संबोधन देते थे। आज युग आ गया है कि हर व्यक्ति अपने अपने गुरुदेव की जय। मैं तो क्या इसमें भी आपत्ति नहीं मानता, ये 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 पर्सनलाइज्ड गुरु का मार्ग तो है ही, स्वीयानांतान निजाचार्यान, तो एक अपना स्वीय होगा और एक अपने निज आचार्य होंगे, लेकिन भूलो मत कि वो निजाचार्य शब्द भी श्रीमहाप्रभुजी के लिए ही प्रयोग किया गया है। हमको अपने ब्रह्म संबंध प्रदाता गुरु में भी श्रीमहाप्रभुजी गुसाई जी को ही देखना है, और महाप्रभु जी गुसाई जी के बिना मैं तो आपको सीधी सीधी बात कहूं, आज हमारी एक डिस्कशन चल रही थी घर में भी कि ब्रह्म संबंध किसके द्वारा होता है। भाई ब्रह्म संबंध श्रीमहाप्रभुजी के कारण ही हो पाता है। किसी भी जीव का पुष्टि पुरुषोत्तम भगवान गोवर्धन धर के साथ जो संबंध होता है उसमें आपको पता है, जैसे साइंटिफिक भाषा में हम बात करें तो मैंने तो जहां तक मुझे स्मरण हो रहा है एल्बर्ट आइंस्टाइन के काल में ऐसा सुना था कि जब लाइट ट्रेवल करती है तो जिस, जिस मीडियम से लाइट ट्रेवल करती है उसको ईथर बोलते हैं, ईथर। तो अगर वल्लभ कुल बालक अगर एक प्रकार की लाइट है तो वो जिस मीडियम से ये ट्रेवल कर पा रहे हैं या ब्रह्म संबंध को करा पा रहे हैं, वो ईथर रूपी जो मीडियम है उस लाइट का, वो श्रीमहाप्रभुजी आप स्वयं हैं। अगर आचार्य चरण ही ना हो, प्रभु चरण ही ना हो, तो किसी जीव का कोई भी काल में ब्रह्म संबंध असंभव है। वो चाहे 500 साल पहले हुआ हो कि अभी और अगले 500 साल बाद हो, महाप्रभु जी प्रभु चरण श्री गुसाई जी ही ब्रह्म संबंध में मूल कारण है। और इन्हीं कारण से ये स्वा, ये स्ववंशे स्थापिता शेष महात्म्य और भुवि भक्ति प्रचारैक कृते स्वान्वय यत् कृत पिता। और सबसे बड़ी बात है गुसाई जी के भी नामों में स्वानुरूप सुत प्रसु, ये सब जो चरित्र आपके नामों में से प्रकट होते हैं, ये यही बता रहे हैं कि आज भी जितने भी गोस्वामी महानुभाव वल्लभ कुल इस भूतल पे विराजमान हैं, वो सब श्रीमहाप्रभुजी श्री गुसाई जी की भी आड़ी से नहीं, उनके सन्निधान से ही ब्रह्म संबंध करा पा रहे हैं। और इसी कारण से वल्लभ कुल आपके घर आके आपके ठाकुर जी के आगे ब्रह्म संबंध नहीं कराते। वल्लभ कुल अपने गुरु घर पे व्यक्ति को बुलाते हैं। और वो गुरु घर क्यों बुलाते हैं? क्योंकि वो श्रीमहाप्रभुजी का घर है, गुसाई जी का घर है। और महाप्रभु जी गुसाई जी कोई ना कोई हस्ताक्षर, पादुका, पलंगड़ी, कोई ना कोई रूप में वहां वल्लभ कुल के घर में स्वतंत्रतया आप विराजते ही हैं। तो पलंगड़ी जी के सन्निधान में ही ब्रह्म संबंध हो, ये आग्रह होता है। क्योंकि अगर जहां पलंगड़ी जी का क्रम नहीं है वहां पे वो दोनों कार्य श्री ठाकुर जी को ही करने पड़ते हैं कि उभय भाव से, गुरु रूप से भी और पुरुषोत्तम रूप से भी, दोनों प्रकार से वर्ण आप जीव का करते ही हैं। प्रभु तो सर्वसमर्थ ही ततो निश्चिंतताम व्रजेत, प्रभु सर्वसमर्थ हैं। महाप्रभु जी नहीं भी होंगे तो महाप्रभु जी से आविष्ट चित्त होके गोवर्धन धर तुम्हारा वर्ण करेंगे अगर वल्लभ कुल बालक ब्रह्म संबंध करा रहे हैं तो। लेकिन फिर भी एक विवेक रखा गया है परंपरा से कि वैष्णव को गुरु घर बुलाओ, उसको वहां अपरस कराओ, व्रत उसको उसके घर में कराओ, लेकिन दीक्षा, दीक्षा जो विधान है अपने यहाँ का, जो मैं तो खैर समझाने मात्र के लिए दीक्षा कह रहा हूं, मैं दीक्षा का बड़ा विरोधी हूं। ब्रह्म संबंध दीक्षा नहीं है, ब्रह्म संबंध तो संस्कार है। जैसे षोडश संस्कार अपने यहाँ हैं, जन्म से लेके मरण पर्यंत, उनमें से एक अलौकिक और आदिदैविक संस्कार जीव का है जो सर्वेषाम देह जीवयो हो सर्वदोष निवृत्ति ही। संस्कार का मतलब क्या होता है? किसी भी चीज को सुसंस्कृत करना, उसको शुद्ध करना। संस्कार शब्द का मतलब ही होता है शुद्ध करना। जो सुसंस्कृत है, जो संस्कारित है, मतलब वो शुद्ध कर दी गई है। तो जब मैं कहूंगा कि किसी का ब्रह्म संबंध संस्कार हुआ, तो जैसे यज्ञोपवीत संस्कार होता है, उसमें गायत्री की दीक्षा होती है, वैसे ही ब्रह्म संबंध एक असाधारण अलौकिक आदिदैविक प्रक्रिया अपने साथ घटती है कि जिसमें अपने को सगद्य पंचाक्षर मंत्र की दीक्षा दी जाती है। ब्रह्म संबंध की दीक्षा नहीं होती, गद्य मंत्र सहित पंचाक्षर मंत्र की दीक्षा होती है। गद्य मतलब उसका परपोर्ट, क्या अर्थ में तुम ये पांच अक्षर बोल रहे हो, वो इस अर्थ में बोल रहे हो। तो तीन बार अपनी शरणागति का उच्चारण करके अष्टाक्षर त्रयवारम, उसके बाद सगद्य पंचाक्षर त्रयवारम का जब उच्चारण दासोहम के भावना से व्यक्ति करता है और जब गुरुदेव उसको कराते हैं तो पुष्टिमार्गीय आचार्य द्वारा भगवती निवेदनम इति ब्रह्म संबंध। तो वो एक आत्मनिवेदन की, एक आत्मा समर्पण की, एक दास भाव से अनुप्राणित होने की एक प्रक्रिया है, एक संस्कार है, जिसको हम ब्रह्म संबंध कहते हैं। ब्रह्म संबंध दीक्षा नहीं है, लेकिन फिर भी एक समझाने के लिए दो लोक दृष्टिया में बता रहा हूं कि जो दीक्षा देने बुलाया जाता है घर पे, अरे भाई हर वैष्णव के घर ठाकुर जी हम नहीं पुष्टा के पधराए हैं, तो हम उसके घर जाके वहीं क्यों नहीं ब्रह्म संबंध दे आते? वो इसलिए नहीं दे के आते हैं क्योंकि वहां हर जगह स्वतंत्र पलंगड़ी जी पे श्रीमहाप्रभु जी गुसाई जी अलग से नहीं विराजते। देखो महाप्रभु जी गुसाई जी उभय रूप से श्री ठाकुर जी में विराज के वर्ण कर रहे हैं, ये बात तो मैं मेरे दैन्य और मेरे दास धर्म को याद रख के कर रहा हूं। बाकी क्या मैं महाप्रभु जी गुसाई जी नहीं हूं? मैं खड़ा हूं तो मैं बोल ही रहा हूं ना क्या तेरा ब्रह्म संबंध हुआ। तो I am authenticating and giving you the certificate, क्या मैंने जब ये प्रक्रिया ये संस्कार आपसे करवाया तो आप ब्रह्म संबंधी हुए। तो महाप्रभु जी जो प्रभु कृपा से जिनकी ब्लड लाइन में मैं हूं और जो आज भी मेरे भीतर विराज ही रहे हैं इस रक्त परंपरा से औरस परंपरा के क्रमानुसार आचार्यत्व के द्वारा मुझ में जो भी कुछ आपशी की कृपा से मेरे पूर्वजों के सुकृत से मुझे प्राप्त हुआ है, तो मैं खड़ा हूं, श्री पुष्टि पुरुषोत्तम विराज रहे हैं। और जीव को यदि मैं भी अष्टाक्षर सहित सगद्य पंचाक्षर का दान करूंगा तो ब्रह्म संबंध तो होगा ही, लेकिन मुझे, मुझे भी तो ये फील होनी चाहिए कि मैं मेरे महाप्रभु के सामने, मैं मेरे प्रभु चरण के सामने इस जीव का ब्रह्म संबंध कराने में मैं भी केवल माध्यम बनूं। ब्रह्म संबंध तो आप श्री ही जीव का करावें, इस कारण से अपने यहाँ पलंगड़ी जी रखी जाती। यहाँ कहीं ऐसा नहीं है कि मैं अपने गुरु रूपता को गौण कर रहा हूं कि नहीं पलंगड़ी नहीं होगी तो मैं ब्रह्म संबंध कैसे कराऊंगा। नहीं, ब्रह्म संबंध तो भी होगा। श्री यमुना जी की कहानी से, श्रीमहाप्रभु जी गुसाई जी की कृपा से वल्लभ कुल बालक स्वयं अगर आप किसी जीव का ब्रह्म संबंध करा रहे हैं तो वल्लभ कुल के खुद के होने के प्रभाव से भी ब्रह्म संबंध तो होगा, लेकिन ऐसा वल्लभ कुल को उसका आत्म गौरव होना चाहिए, अभिमान नहीं होना चाहिए।
आत्मगौरव होना चाहिए। महाप्रभु जी हमारे माध्यम से श्री जीव का भगवान गोवर्धन धर को ये वर्ण करा रहे हैं। ये केवल एक मैं प्रक्रिया आपको समझा रहा हूँ। आज विठलनाथ जी का पाटोत्सव है तो कुछ बातें मुझे स्मरण में आई। लोग मुझे ऐसा आज काफी हम मैं, मैं फेसबुक खुद फेसबुक पे भी देख रहा था तो कुछ वैष्णव जो एक दूसरे को श्री विठलनाथ प्रभु के पाटोत्सव की बधाई दे रहे थे, तो उसमें एक व्यक्ति ने लिखा, हूँ आ घरनो सेवक न थी। अब मतलब क्या बात है, तुम इस घर के सेवक हो के नहीं हो, पर विठलनाथ जी तुम्हारे ठाकुर जी हैं कि नहीं? तुम किसी भी घर के सेवक हो, उससे हमको क्या लेन देन है। पर जैसे मथुराधीश प्रभु विठलनाथ जी, द्वारकाधीश गोकुलनाथ जी, ये रासस्थित जो सब अष्ट कृष्णा भवंती हैं, ये अष्ट कृष्ण प्रभु अपन सबके कृष्ण हैं। और इन्हीं, इन्हीं के भाव रूप से ही तो अपने यहाँ ठाकुर जी सब। अब मैं क्या इन सब चीजों का खुलासा बार बार करूं, लेकिन मैं जब ये सब चीज पढ़ता हूं तो मुझे सोशल मीडिया पे और ये डिजिटल जगत पे ऐसा बहुत आश्चर्य होता है कि लोग अभी भी अपने यहाँ संप्रदाय को एक ब्रॉड विजन के ढंग से नहीं देख के बहुत नैरो विजन से संप्रदाय को लोग देखते हैं। आपको एक टेलीस्कोप दिया गया है कि आप यूनिवर्स को देखो, आप उसको एक माइक्रोस्कोप से देखना चाहते हो, माइक्रोस्कोप से देखने की चीज है ही नहीं संप्रदाय। संप्रदाय तो एक पूरे कॉस्मोस आपके सामने, एक पूरा आदि दैविकता का, आध्यात्मिकता का यूनिवर्स आपके सामने अपने एक्सपांशन के साथ खोल के रखा गया है कि अब आपको जो इन्वेस्टिगेट करना है, जो रिसर्च करना है, जो आपको इंक्वायर करना है, आप उसमें करो। हर चीज में से पुष्टि प्रकट होगी, हर चीज में से कृपा प्रकट होगी, हर चीज में से डिविनिटी आपको प्राप्त होगी। तो पुष्टि मार्ग का आनंद लेना सीखो। पूरा पुष्टि मार्ग अपना है। श्री गिरिराज जी अपने हैं, श्री यमुना जी अपने हैं, सात स्वरूप अपने हैं, सात बालक अपने हैं, महाप्रभु जी अपने हैं, गुसाई जी अपने हैं, प्रभु चरण श्री गोपीनाथ जी अपने हैं, श्री जी बाबा अपने हैं, अरे अपने ठाकुर जी अपने हैं, और अपने ठाकुर जी में ये सब विराज रहे हैं। आज अपने ठाकुर जी को तो अपने को लाड़ लड़ाने का बहाना मिलना चाहिए। अभी बधाई के दिन चल रहे हैं, थोड़ी थोड़ी नई कुछ सामग्री भोग दर दी, उसमें एक सामग्री आज छोटी सी और कर दी कि आज विठलनाथ जी को भी पाटोत्सव है, प्रभु आप अरोगो। तो क्या आपके घर क्या विठलनाथ जी पधार के नहीं अरोगेंगे? मथुराधीश पाटोत्सव पे यदि आप अपने ठाकुर जी को एक अधकी सामग्री अरोगाओगे तो क्या मथुराधीश आपके घर पधार के आनंद से नहीं अरोगेंगे? आज हमारे वल्लभ कुल में तो कितनी बार श्री जी पधारते हैं, तिलवा आरोग्य श्री जी पधारते हैं, सतुआ आरोग्य श्री जी पधारते हैं, श्रीनाथ जी पाटोत्सव पे श्री जी पधारते हैं, स्वामिनी जी की भावना जी गंगा दशहरा राधाष्टमी आदि विविध दिनों में भावना जी के सब क्रम होते हैं। तो क्या नित्य हमारे यहाँ स्वामिनी जी नहीं है? अरे पर हम जब कोई उत्सव आता है तो उत्सव को उसकी अलौकिकता के साथ, उसकी विशिष्टता और उसकी आनंदमयता के साथ हम स्वीकारते हैं। तो मैं मेरे साथ कम से कम सत्संग करने वाले सभी वैष्णवों से मैं आग्रह रखूंगा, सभी भगवदियों से मैं आग्रह रखूंगा कि अपने भगवत भाव को बहुत व्यापक रखो।
जितना हो सके व्यापक रखो। सभी वल्लभ कुल आपके गुरु हैं या गुरु पद पे हैं, गुरु द्वार हैं, जो जो संबोधन आपको समझ में आता हो आप करो, सबके प्रति आदर भाव रखो। आप दीक्षा कहीं से भी जाके लो, हाँ, लेकिन केवल पुष्टि पथ पथिक हो तो आप शिक्षा एक स्थान से लो, ताकि आपको सुशिक्षित होने में सरलता और सुगमता बनी रहे। पेला तो आम आज्ञा करता था ने ओला तो आम आज्ञा करता था, ये ओला पेला के झोला में आप ना पड़ जाओ। इसलिए किसी एक की बात सुनो, किसी की भी, आपकी जहां स्वरूप आ सकती हो वहां की बात सुनो, लेकिन सब जगह बस ये मत सोचो कि आ मारो गुरु नती, आ मारा गुरु नती। हम तो यहाँ वापी में भी ये सब चीजें बहुत फेस करते हैं। वापी में भी एक ऐसा बहुत बड़ा वर्ग है, कितने परंपरा से वैष्णव हैं, पर बस यही छोटी सी एक वृत्ति रखते हैं कि आ हमारो गुरु घर नहीं। अरे हम तुम्हारे गुरु घर नहीं, हम पूरे जगत के गुरु घर हैं। तुम क्या अपने आप को नहीं मानते हो कि तुम हमारा वो नहीं हो? हम पूरे जगत के गुरु घर हैं। क्योंकि मैं दो तीन दिन पहले भी आपसे कहा था, ये पुष्टि मार्ग का ही एक वैशिष्ट्य, एक विलक्षणता है कि यहाँ गुरुकुल नहीं है, यहाँ गुरु घर है। गुरुकुल में तो केवल ब्रह्मचारी, यति, मौनी यही लोग जा सकते हैं गुरुकुल में, लेकिन हमारे गुरु घर में तो ब्रह्मचारी भी आ सकता है, गृहस्थ भी आ सकता है, वानप्रस्थी भी आ सकता है, सन्यासी भी आ सकता है, ब्राह्मण भी आ सकता है, क्षत्रिय भी आ सकता है, वैश्य भी आ सकता है, शूद्र भी आ सकता है, म्लेच्छ भी आ सकता है, अंत्यज भी आ सकता है। अरे ये सबों को भी, अरे ये कौन सी जगह है? ये वो जगह है कि माम ही पार्थ व्यपाश्रित्य ये पिस्यु पापयो नय स्त्रियो वैश्या तथा शूद्र तेपि यान्ति परागतिम अपि चेत सुदुराचारो भजते माम अनन्य भाग साधुरेव समन्तव्य सम्यक व्यवसितो हि स किरात हूणांध्र पुलिंद पुलकस आभीर कंका यवना खसादय येन्ये च पापा यदुपाश्रयाश्रया शुद्ध्यन्ति तस्मै प्रभविष्णवे नमः। ये वो धाम है गुरु घर कि जहां आके कोई भी व्यक्ति कितना भी पापाचारी क्यों ना हो, वो व्यक्ति शुद्ध होता है गुरु घर आने से। आप एक चीज समझो कि देवस्थाने कृते पापम तीर्थ स्थाने विनश्यति, तीर्थ स्थाने कृते पापम शिवस्थाने विनश्यति, शिवस्थाने कृते पापम विष्णु स्थाने विनश्यति, विष्णु स्थाने कृते पापम गुरु स्थाने विनश्यति, गुरु स्थाने कृते पापम वज्रलेपो भविष्यति। यहां तक शास्त्र कहता है। तो गुरु स्थाने कृतम मतलब विष्णु स्थाने कृतम पापम, अपने से जो भगवत अपराध हो जाए, भगवत सेवा अपराध हो जाए, तो भगवत सेवा अपराध का भी क्षमापन कहाँ होता है? गुरु सन्निधान में जाने से होता है, गुरु घर जाने से होता है, गुरु के पास जाने से अपन को सभी चीजों से त्राण मिलता है। तो आपाद मौलि पर्यंतम, आपाद मौलि पर्यंतम गुरुणाम आकृतिम स्मरेत तेन विघ्नः प्रणश्यन्ति सिद्ध्यन्ति च मनोरथाः। शास्त्र कहता है कि गुरु के तो स्वरूप का ध्यान चरणारविंद से लेकर और केश पर्यंत करना चाहिए, क्योंकि उनका ध्यान करने से, गुरु चरणारविंद का ध्यान करने से तेन विघ्नः प्रणश्यन्ति और सिद्ध्यन्ति च मनोरथाः, अपने सारे विघ्न निवृत्त होते हैं और अपने सारे मनोरथ अपने गुरु का स्मरण करने से सिद्ध होते हैं। मर्यादा मार्ग में भी आपने एक बहुत सुंदर पद्य सुना होगा, ध्यान मूलम गुरोर मूर्ति, पूजा मूलम गुरोर पदम, मंत्र मूलम गुरोर वाक्यम, मोक्ष मूलम गुरोर कृपा। ध्यान मूलम गुरोर मूर्ति, ध्यान करना हो तो गुरु की आकृति का करो। पूजा मूलम गुरो पदम, अन्य देवोपासना से तो गुरु के चरणारविंद की पूजा करना ही बड़ा कार्य है। मंत्र मूलम गुरोर वाक्यम, सबसे बड़ा मंत्र कौन सा है भाई? जो गुरु ने कह दिया वही मंत्र है, उन्होंने जो कहा वही हमारे उद्धार का कारण है। तो हमारे यहाँ और, और मोक्ष मूलम गुरु और कृपा, और गुरु कृपा ही चाहिए मोक्ष के लिए, और क्या चाहिए? तो भाई वापस मैं तो गोपीनाथ प्रभु चरण के ही वाक्यों का स्मरण करके हमारी वार्ता जी में मैं प्रवेश करूंगा। आपने स्पष्ट आज्ञा की है, देह द्रोण्या युयासु नाम परम पारम भवाम बुधे गुरुणा कर्णधारेण युत्तार्यः स्वोपदेशतः, कि अपनी ये जीवन रूपी ये देह रूपी द्रोण, इस छोटी सी नाव का केवट जो है वो हमेशा गुरु को बनाना चाहिए कि वो अपने इस भवाम बुद्धि में से, इस भवसागर में से हमारे इस देह रूपी नाव को कर्णधार की तरह, केवट की तरह वो इस पार से उस पार अपने उपदेशों से अपने को उतारे। तो कहने का तात्पर्य यही है। और सबसे बड़ी बात कि जो आप भक्ति मार्ग वितानाय योवतीर्णो हुताशन स एव न परम मानम शेषवस्य प्रमांतरम, सबसे बड़ा प्रमाण संप्रदाय में कोई है तो वो श्रीमहाप्रभुजी के वचन है। महाप्रभु जी के वचन से ऊपर कोई बड़ा प्रमाण नहीं है। वेदाः श्री कृष्ण वाक्यानि व्यास सूत्राणि चैव ही समाधि भाषा व्यासस्य प्रमाणम तच्चतुष्टयम। किसके लिए? श्रीमहाप्रभुजी के लिए। महाप्रभु जी के मत में स्थित होने वाले के लिए तो महाप्रभु जी के वाक्य ही परमतम प्रमाण है कि ये वेद भी वही हैं, भगवत गीता भी वही है, ब्रह्मसूत्र भी वही है और भागवत जी भी श्रीमहाप्रभुजी की वाणी है। तो मैं आप सबसे आग्रह करूंगा, और मैं इतने दिन से कह रहा हूं तो आप लोग कर ही रहे होगे, षोडश ग्रंथ का पाठ कर रहे होगे, नाम रूप गुण का पाठ कर रहे होगे, त्रिविध नामावली का पाठ कर रहे होगे, पुरुषोत्तम सहस्त्र नाम का पाठ कर रहे होगे। जो हंस रहे हैं मेरी बात सुन के वो नहीं कर रहे हैं मतलब, लेकिन कहने का तात्पर्य करते तो रहे होगे, तो आप ऐसा ही करते रहिए। ये श्रीमहाप्रभुजी के उत्सव के बधाई के दिन चल रहे हैं, तो इन दिनों में तो महाप्रभु जी के शास्त्रों का जितना ज्यादा हो सके उतना पांक्त्यालापन होना चाहिए। कुम्भनदासजी हमको बुला रहे हैं और मुझे आज्ञा कर रहे हैं कि बाबा आप थोड़ा आप चुप रहो, तो मैं, मैं गोकुलनाथ जी के वाणी से मैं अपने आप को शुरू करूं। तो श्री कुम्भनदासजी की वार्ता। तो कल हमने सुन देखा कि किस प्रकार से वो राजा मान सिंह जो हैं वो अब पीछे पड़ गए हैं कुम्भनदासजी के। वो कुंभनदासजी से बहुत कुछ जानना चाहते हैं और उनका स्वरूप ज्ञान करना चाहते हैं। सो या प्रकार स्नेह के कीर्तन गाए अपनी सेवा सो पहुंची के कुम्भनदास अपने घर जमुनावता में आए। सो वहां राजा मानसिंह अपने डेरान में जाए के अपने मनुष्य के आगे श्री गोवर्धन नाथ जी की सेवा सिंगार की वार्ता कहन लाग्यो और कहो जो गोवर्धन नाथ जी के आगे विष्णु पद गावत हते सो कौन हते, जो ऐसे पद गाए जो मन में पैठी गए हैं, ऐसे पद आज ताई मैंने कभू सुने नहीं। तब एक ब्रजवासी ने कहो जो एक गोरवा है और कुम्भनदासजी इनको नाम है।
जो अपनी खेती में अन्न होए सो ताही सो निर्वाह करत हैं, जो तुमने सुने ही होंगे, जो आगे देशाधिपति ने बुलाए हते, परंतु कुम्भनदास जी कछु लिए नहीं, जो ये महापुरुष हैं। सो तब राजा मान सिंह ने कहो जो आज तो रात्रि भई है, या ते कल सवारे हमहु इनसो मिलेंगे। सो तब प्रातः काल राजा मान सिंह उठ के श्री गिरिराज जी की परिक्रमा करत पारासोली में आयो। सो परासोली में चंद्र सरोवर है, तहां कुम्भनदास जी नहाए के खेत ऊपर बैठे हते। सो इतने में ही श्री गोवर्धन नाथ जी आप कुम्भनदास के पास पधारे। सो श्रीमुख देखा थी कुम्भनदास जी श्रीनाथ जी से कहो जो बाबा आगे आओ। तब श्रीनाथ जी आप कुम्भनदास जी की गोद में बैठी के कहे जो कुम्भनदास मैं तो सो एक बात कहना आयो हूं। सो या प्रकार कहत हते, इतने में राजा मानसिंह कुम्भनदास के पास आयो। सो ताही समय श्री गोवर्धन नाथ जी आप भाजी के डरी के एक वृक्ष की ओट में जाए के ठाड़े भये। सो ताही समय कुम्भनदास जी की दृष्टि तो एक श्री गोवर्धन नाथ जी के संग गई। सो जहां श्री गोवर्धन नाथ जी ठाड़े हते सो ताही और को देखियो करे। तब राजा मानसिंह कुम्भनदास को प्रणाम करी के पास बैठ्यो, परंतु कुम्भनदास जी तो राजा मानसिंह की ओर दृष्टि हूं नहीं किए। सो कुम्भनदास जी की एक भतीजी हती, सो जमुना होता सो बेजरी को चून कठौती में करी लेवे लेके कुम्भनदास को रसोई करवे के लिए आवत हती। सो या भतीजी सो एक ब्रजवासी ने कहो जो तू बेगी जा, जो कुम्भनदास जी पास राजा गयो है, सो वह कछु देवे तो तू लीजियो, क्यों जो कुम्भनदास जी तो छुएंगे हूं नहीं। तब यह भतीजी बेगी कुम्भनदास जी के पास आई। तब कुम्भनदास जी की दृष्टि एक वृक्ष के ओर देखी के कहो जो बाबा राजा बैठो है, सो कछु इनको समाधान करो। तब कुम्भनदास जी कहे जो मैं कहा करूं जो बैठो है, तो जो कछु बात कहत हते सो भाजी गए, सो अब बात कहेंगे नहीं कहेंगे। तब श्री गोवर्धन नाथ जी आप सैनी में कुम्भनदास जी से कहे जो मैं तिहारे ऊपर बहुत प्रसन्न हूं, जो मैं बात कहूंगो तू चिंता मती कर। तब कुम्भनदास जी को चित्त ठिकाने आयो। तो तात्पर्य सिर्फ इतना है कि कुम्भनदास जी तो वहीं दृष्टि करके ठाड़े थे, विराज रहे थे कि भाई जहां श्रीजी बाबा ठाड़े हैं, लेकिन यहाँ ये राजा जो है ये राजा बैठा था, इसलिए श्रीजी उसके सन्मुख बाहर आ नहीं रहे थे राजा के सन्मुख। और जब भतीजी ने कहा कि भाई इनका कुछ समाधान तो करो, तो कहा अरे इनका समाधान तो ठीक है, बैठा है तो भले बैठा रहे राजा मान सिंह, लेकिन वो जो ठाड़े है वहां पे वो मुझसे कछु कहवे आयो हो तो अब वो कहेगो कि नहीं कहेगो इसकी चिंता में कुम्भनदास जी पड़ गए। सो कुम्भनदास जी का समाधान करते हुए श्री गोवर्धन नाथ जी ने वहां से सैन में थी, मतलब छुप के ही आपने आज्ञा करी कि भाई तू चिंता मत कर, मैं तो उससे जरूर बाद में बात करूंगा जो मैं कहवे आयो तो। तब कुम्भनदास जी को चित्त ठिकाने आयो। सो कुम्भनदास जी और श्री गोवर्धन नाथ जी की वार्ता राजा आदि काहू ने जानी नहीं। पाछे कुम्भनदास जी ने भतीजी सो कहो जो बेटी आसन और आरसी लावे तो मैं तिलक करी ले तब भतीजी ने कहो, जो बाबा आसन घास को पड़िया, भैंस की पाड़ी खाई के आरसी कठौती को जल पी गई। तब कुम्भनदास जी ने कहो, जो आरसी करी ले आओ तो आछो। यह बात सुनी के राजा मानसिंह अपने मन में कहो, जो आसन खाए के आरसी पड़िया पी गई सो कहा। सो इतने में भतीजी एक पूरा घास को और एक कठौती में पानी भरी के ले आई। सो पूरा को आसन बिछाए दियो, घास के पूड़ा का आसन, कुशा का आसन ही बसा दिया, बिछा दिया वहां पे, और एक कठौती में पानी भर के लाई। सो पूरा को आसन बिछाए दियो। सो ता पूरा पर कुम्भनदास जी बैठी के कठौती में पानी में मुख देखी के तिलक करन लागे। तब राजा मानसिंह अपने मन में जान्यो जो कुम्भनदास जी के द्रव्य को बहुत संकोच है, मतलब पानी में अपना मुख देख के, मतलब जल में प्रतिबिंब देख के आपने तिलक किया। तो वो देख के तब राजा मानसिंह ने अपने मन में जान्यो जो कुम्भनदास जी के द्रव्य को बहुत संकोच है, जो आसन आरसी तिलक करवे की नहीं है। सो कुम्भनदास जी त्यागी सुनत हते सो देखे। तब राजा मानसिंह ने आरसी सोने की जड़ाऊ घर में जड़ी ऐसी मनुष्य सो मंगाई और पाछे वह आरसी कुम्भनदास जी के आगे धरी के कहो, जो बाबा साहेब या में मुख देख के तिलक करिए। तब कुम्भनदास जी कहे, जो अरे भैया मैं याको धरूंगो कहाँ, हमारे तो ये छानी के घर हैं, छानी के मतलब गोबर थापे भये मिट्टी के ही घर हैं। सो यह आरसी हमारे घर में होए तो या के पीछे कोई हमारो जीव ले जाए, तासो हमारे नहीं चाहिए। तब राजा मानसिंह ने मन में विचारी, जो यह आरसी लेके कहा करेंगे, जो कहा याको बेचन जाएंगे, यह तो इनके काम की नहीं। तासो ऐसो कछु, तासो कछु ऐसो द्रव्य देऊं जो जन्मादि भरी के खायो करें, मतलब पूरे जन्म तक ये खाते रहे, ऐसा कोई द्रव्य दूं मैं इनको। तब हा-, तब हजार मोहर की थैली कुम्भनदास जी के आगे धरी। तब कुम्भनदास जी ने कही, जो ये हमारे काम की नहीं, हमारे तो खेती होत है, तो जो धान उपजत हैं सो हम खाते हैं, और कछु हमको चाहियत नहीं। तब राजा मानसिंह ने कहो, जो तिहारो नाम जमनावता है, तुम्हारो नाम गाम जमनावता है, सो ताको मैं तुमको लिखी करी देऊं। तब कुम्भनदास जी ने राजा मानसिंह सो कहो, जो मैं ब्राह्मण तो नहीं, जो तेरो उदक लेऊं और जो तेरे देनो होए तो और को ब्राह्मण को दीजियो। मतलब ये तो गोरवा क्षत्रिय हैं, तो इन्होंने कहा मैं तुझसे दान क्यों लूं, पट्टा पे क्यों लूं, मैं ब्राह्मण तो हूं नहीं, और देना ही है तो किसी ब्राह्मण को जाके दान दे, मेरे पीछे क्यों पड़े हो है। तो या प्रकार। तब राजा मानसिंह ने कहा, तो तुम मोको अपनो मोदी बताओ, यो कही के ब्राह्मण को दीजिए, मोको तिहारे कछु नहीं चाहिए थे। तब राजा मानसिंह ने कही, जो तुम मोको अपनो मोदी बताओ, सो ताके पास सो सीधो सामान लियो करो। मतलब तुम जिस भी जनरल एंड प्रोविजन स्टोर से तुम अपना धान्य किराना मंगाते हो, वो जगह मुझे बता दो, तो मैं वहां पे कुछ ऐसी व्यवस्था कर दूं कि तुमको सीधा सामग्री पहुंचती रहे।
तब कुम्भनदास जी ने कही जो जैसे हम हैं सो तैसे ही हमारे मोदी हैं। तब राजा मानसिंह ने कहा जो बताओ तो सही जो मैं वाको देऊंगो। तब कुम्भनदास जी ने एक करील को वृक्ष दिखायो और एक बेर को वृक्ष दिखायो। कहो जो उष्णकाल में तो मोदी करील है और फूल और टेंटी देत है, और शीतकाल को मोदी बेर को झाड़ है, सो बेर बहुत देते हैं, सो ऐसे काम चले जात है। तब राजा मानसिंह ने कही जो धन्य है जिनके वृक्ष मोदी हैं, जो मैंने आज ताई बड़े बड़े त्यागी बैरागी देखे, परंतु ये गृहस्थ सो ऐसे त्यागी हैं, सो ऐसे धरती पर नहीं हैं। सो तब राजा मानसिंह कुम्भनदास जी को प्रणाम करी के कहो जो बाबा साहेब मोसो कछु तो आज्ञा करो। तब कुम्भनदास जी कहे जो हम कहेंगे सो करोगे। तब राजा मानसिंह ने कही कि जो तुम आज्ञा करो सोई मैं अपनो परम भाग्य मानी के करूंगो। तब कुम्भनदास जी ने कही जो आज पांचे तुम हमारे पास कबहू मत आइयो और हमसो कछु कहियो मत। तब राजा मानसिंह ने दंडवत करी के कही जो तुम धन्य हो, माया के भक्त तो मैं सगरे पृथ्वी में फिरियो सो बहुत देखे, माया के भक्त तो मैंने सगरी पृथ्वी में फिरियो सो बहुत देखे, परंतु श्री ठाकुर जी के साचे भक्त तो तुम सरीखे ही देखे। सो यह कही के राजा मानसिंह चलो गयो। तब भतीजी ने पास आए के कुम्भनदास जी सो कही जो घर में तो कछु हतो नहीं, सो राजा देत हतो सो क्यों न लियो। तब कुम्भनदास जी कहे जो बैठ, जो बैठी रांड श्री गोवर्धन नाथ जी सुनेंगे तो खींचेंगे, जो कुम्भनदास की भतीजी बड़ी लोभिन है। तब भतीजी ने कहो जो मैंने तो हंसी के कहो तो जो मोको तो कछु नहीं चाहिए। तब कुम्भनदास जी कहो जो बेटी काहू सो लेवे की वार्ता हांसी में हूं कबू न कहिए। सो तब श्री गोवर्धन नाथ जी आए के कुम्भनदास जी की गोदी में बैठ के कहे जो तू एक छिन में ऐसो क्यों हो गयो, तेरे मन में कहा है सो तू मोसो कह। तब कुम्भनदास जी ने यह पद गायो, परम भावते राग सारंग, सारंग में गायो, परम भावते जिए के मोहन नैनन ते मति टरो, जो लो जियूं तो लो देखो बार बार पाई लो लागो चित अनत न धरो, तब सुख चिंतत ताही लो ले अंग अंग भरो, रसिकन मांझ रसिक नंद नंदन तुम पिए मेरे सकल दुख हरो, आवहु सदा रहो घर मेरे श्याम मनोहर संग किन करो, कुम्भनदास प्रभु गोवर्धन धर तुम बिन अंजन कासों करो। सो यह कीर्तन कुम्भनदास जी को सुनी के श्री गोवर्धन नाथ जी गरे सो लिपट के कहे जो कुम्भनदास मैं तो सो एक बात कहन को आयो हूं। तब कुम्भनदास जी ने कही जो कहिए आप आप वह समय बात कहत हते सो तो ता समय तो राजा अभागिया आए गयो सो आप भाजी गए, सो तब सो मेरो मन वह बात में लगी रहो है, सो यह बात आप कृपा करी के कहिए। तब श्री गोवर्धन नाथ जी आप कुम्भनदास को कहे जो कुम्भनदास आज सखान में होड़ परी है, जो भोजन सबके घर न्यारो न्यारो देखिए, तामे सुंदर कौन को घर है, सो तुम कछु मनोरथ करोगे? सो मैं यह बात तो सो कहवे आयो हूं। तब कुम्भनदास जी पूछे, जो आपकी रुचि काहे पे है? तब श्री गोवर्धन नाथ जी कहे, जो ज्वार की महेरी, दही, दूध, बेजर की रोटी और टेंटी को साग संधान। तब कुम्भनदास जी कहे, जो यह तो घर में सिद्ध है। तब श्री गोवर्धन नाथ जी कहे, जो बेगी मंगाओ। सो तब कुम्भनदास जी भतीजी सो कहे, जो घर में बेजर को चून, टेंटी को साग संधानो, दही दूध बेगी ले आओ। तब भतीजी ने कही, जो बेजरी को चून, टेंटी को साग संधानो, दही इतनो तो मैं लाई हूं और दूध जमावे के ताई तातो होत है। तब कुम्भनदास जी कहे, जो आज दूध जमावे मती, दूध की हांडी और ज्वार घर में ते दरी के ले आओ, सो तहां तई मैं रसोई करत हूं। सो नहाए के तो कुम्भनदास जी बैठे ही हते, तासो बेजर की रोटी नॉन डारी के ठीकरा पे किए। इतने में भतीजी जमुनावता गांव में जाए के ज्वारी दरी के दूध की हांडी ले आई। तब कुम्भनदास जी हांडी में पानी डारी के ज्वार की सामग्री सिद्ध किए। इतने में घर ते सखान की छाक आई। सो कुम्भनदास की सामग्री गोवर्धन नाथ जी पास राखे, पाछे घर के सखान को चखाए के आप श्री गोवर्धन धर अरोगे। कुम्भनदास जी मतलब भाव प्रकाश। कुम्भनदास जी की सामग्री विशाखा जी ने दूध में मिश्री डारी श्री स्वामी जी को अरोगाए अति मधुर कर दीनी। सो कहते जो विशाखा जी को प्रागट्य हैं कुम्भनदास जी। और जब श्री ठाकुर जी को कुम्भनदास की सामग्री बहुत स्वाद लगी, ता समय कुम्भनदास जी यह कीर्तन गाए। सो राग सारंग में दो गाए। देखो छाक लीला है, छाक के पद प्राय सभी सारंग में है। ये वन भोजन के छाक के लीला के पद हैं सारंग में। इसमें नूर सारंग में, गर्मी हो तो गौड़ सारंग में, और गर्मी पड़े तो सारंग सामंत सारंग में, और फिर थोड़ी बादरी आ जाए और बरसात की थोड़ी थोड़ी बूंदें पड़े तो मधुमात सारंग में, पर प्रधान रूप से तो सारंग में। तो ये देखो सारंग में गाए कि ब्रज में बड़ो मेवा यह टेंटी, जाको होत है साग संधानो और बेजर की रोटी, ले ले डलिया बीनन निकसी बड़े गोप की बेटी, कुम्मनदास लाल गिरिधर सो वे गई भेटा भेटी। गले लग गए ना श्री गोवर्धन धर, तो कह रहे हैं कि वे गई भेटा भेटी। और राग सारंग में कही घर घर ते आई है छाक, खाटे मीठे और सलोने विविध भांति के पाक, मंडल रचना करी जमुना तट सघन लता की छाह, गोपी ग्वाल सकल मिली जेमत मुख ही सरावत जाही, बाटत बल मोहन दो भैया कर दोना अति सोहे, चाखत आपुन सखन मुखन दे के गोपी जन मन मोहे, टेंटी साग संधानो रोटी गोरस सरस महेरी, कुम्मनदास गिरिधर रस लंपट नाचत दे दे फेरी। सो या सो यह कुम्भनदास जी अति आनंद पाए के गाए।
और अपने मन में कहे जो श्री गोवर्धन नाथ जी ने भली एक बात कही, जो या में या लीला को अनुभव भयो, या प्रकार श्री गोवर्धन नाथ जी कुम्भनदास जी के ऊपर कृपा करते। वा दिन कुम्भनदास जी रस में मग्न हो गए। सो सांझ को शरीर की सुधि आई, तब परासौली ते दौरे, जो आज मैं गोवर्धन नाथ जी के दर्शन नहीं पायो। विरह मन में उठी आयो, सो भोग सरत हतो, ता समय कुम्भनदास जी मंदिर में आए। मन में यह जो कब दर्शन पाऊं, इतने में सैन के किवाड़ खुले, तब कुम्भनदास जी श्री गोवर्धन नाथ जी के दर्शन करी, नेत्र इकटक लगाई के यह कीर्तन गाए। सो सैन को पद राग बिहाग, लोचन मिली गए जब चारों, होवे रही ठगी सी ठाड़ी, उर अचरा न संवार्यो, अपने सुभाई नंदजू के आई सुंदर श्याम निहार्यो, इकटक लगी चरण गति थाकी क्यों टरत नहीं टार्यो, उपजी प्रीति मदन मोहन सो ग्रह को काज बिसर्यो, कुम्भनदास गिरिधर रस लोभी भलो आरज पंथ पार्यो। दूसरो और तीसरो पद भी बिहागरों में और केदारों में किए, एक किए नंद नंदन की बलि जइए और दूसरो किए छिनु छिनु बानिक और ही और, जब देखो तब नौतन सखीरी दृष्टि न रहे एक ठोर, कहा कहो परमित नहीं पावत बहुत करो चित दौर, कुम्भनदास प्रभु सौभग सीमा गिरधर रसिक राय सिर मोर। सो या प्रकार रस के कीर्तन कुम्भनदास ने बहुत गाए। सो वे कुम्भनदास जी ऐसे कृपा पात्र भगवदीय हते। वार्ता प्रसंग 5 आवे है। और एक समय वृंदावन के संत महंत कुम्भनदास जी सो मिलवे को श्री गिरिराज जी पे आए। सो यासो आए जो जाने जो इंसो श्री ठाकुर जी साक्षात बोलत हैं और कुम्भनदास जी श्री स्वामी जी की बधाई गाए हैं, तासो इंसो मिली के पूछें जो श्री स्वामी जी को वर्णन हमहू किए हैं और देखें जो कुम्भनदास जी कैसो वर्णन करत हैं। सो यह विचारी के हरिवंश जी अर्थात हित हरिवंश, हरिदास स्वामी हरिदास जी प्रभृति महंत स्वामी आए, कुम्भनदास जी सो मिली के पूछे जो कुम्भनदास जी तुमने जुगल स्वरूप के कीर्तन किए हैं, सो हमने तिहारे कीर्तन बहुत सुने, परिकोश स्वामी जी को कीर्तन नहीं सुन्यो, तासु आप कृपा करी के कोई पद श्री स्वामी जी को सुनाओ। तब कुम्भनदास जी ने श्री स्वामी जी को एक पद करी के उनको सुनायो। ये सब जो स्वामी हरिदास जी, स्वामी हित हरिवंश जी वाले, ये सब वो हैं संत जो वृंदावन के महंत, ये सब विरक्त परंपरा के, परंतु मूल में या तो ये निम्बार्क की परंपरा में है अथवा ये विष्णु स्वामी की ही विरक्त परंपरा में है, क्योंकि ये सब गोपी चंदन को तिलक लगावत हैं, कंठी मारा गले में डारत हैं। ये सब महंत जो हैं इनकी एक विलक्षणता है, विशिष्टता है। वैष्णवों ने आज भी अपने यहाँ की कीर्तन पुस्तकों में, कीर्तन प्रणालिकाओं में हरिदास जी के पद, हित हरिवंश जी के पद, ये सब खास देखे होंगे। ये अपने यहाँ क्यों पुष्टि पुरुषोत्तम भगवान श्री गोवर्धन धर के सन्निधान में गवते हैं? क्योंकि श्री प्रभुचरण श्री गुसाई जी के काल में इन विरक्त संतों को भी श्री गोवर्धन धर के चौक में जगमोहन से श्री गोवर्धन धर को कीर्तन सुनाने की आज्ञा प्राप्त थी। और क्योंकि ये सब भले इतर संप्रदाय के या इतर पंथ मत के ये साधु रहे, ये संत रहे, आचार्य तो मैं नहीं कहूंगा क्योंकि आचार्य के लिए संप्रदाय विशेष में परंपरा प्राप्त आचार्यत्व होना जरूरी है, पर यहाँ भी क्योंकि वार्ताकार स्वयं गोकुलनाथ जी संबोधन आदि संत महंत कह रहे हैं, तो हम भी बैरागी संत महंत विरक्त इनको पन भगवती, ये सब भगवती हैं। इनमें भी बहुत से जो हैं वो श्री स्वामी जी तथा चारों यूथाधिपति के आवेशावतार भी हैं। तो आवेशावतार, अंशावतार जो रूपों में भी हम समझें, जैसे अपने यहाँ ये लीला भावना से जुड़े हुए ये सब सखा हैं और अन्य चौरासी दो सौ बावन वैष्णव भी जिस प्रकार से लीला परिकरी हैं, वैसे इतर मार्गों में भी परंपरा से जनश्रुति, उनके यहाँ के स्थल पुराण, ये सब इनको भी श्री स्वामी जी के और ठाकुर जी के परिकर के आवेशावतार बताते हैं। तो हमको उनको उस ढंग से देखना चाहिए कि जैसे पुष्टि मर्यादा के ये सब अंश और आवेशावतार हैं। तो ये इन हरिदास जी को, हितहरिवंश जी को, इन सब लोगों को आज्ञा श्री श्रीनाथ जी के, श्री गोवर्धन धर के गोपालपुर में स्थित जो मंदिर पर्वत पे है, वहां पे इनको श्री जी सन्मुख अपने रचे हुए कीर्तन सुनाने की आज्ञा श्री गुसाई जी द्वारा प्राप्त थी। इसलिए ये प्राय आते रहते थे और इनको ज्यादातर लोग तो श्री सूरदास जी से मिलना, कुंभनदास जी से मिलना, श्री गोविंद स्वामी जी से मिलना, परमानंद दास जी से मिलना, इन सबों से मिलने का विशेष इनको आग्रह रहा करता था, क्योंकि एक सी भावना जितने पुष्टि संप्रदाय की समस्त सैद्धांतिक और लीला संबंधी भावनाएं उनसे हमारे अष्टसखा ज्यादा प्रभु की लीलाओं से क्लोज हैं, ऐसा मैं मानता हूं। लेकिन ये जहां तक भी इनको भी भगवत कृपा से जो दर्शन, जो सानुभव, रसानुभव अपने अपनी मर्यादा में स्थित होकर, जैसे बांके बिहारी जी ने, राधा रमन जी ने, श्री राधा वल्लभ जी ने, वृंदावन में स्थित जो जो भगवान के स्वरूप हैं, उनने जिस रूप में भी इनको सानुभावता अपनी जताई है, उसके प्रभाव से इनमें जो एक प्रकार का भक्ति मार्गीय भक्ति कवित्व की शक्ति जो इनके काव्य में, इनकी वाणी में श्री ठाकुर जी ने स्वयं स्थापित की, उससे प्रभावित होके श्री गुसाई जी ने आपने कृपा करके इनको भी श्री जी सन्मुख कीर्तन की आज्ञा दी थी। तो ये प्राय आते रहते थे और इसी कारण से आज भी अपने यहाँ की कीर्तन पुस्तकों में, कीर्तन प्रणालिकाओं में इनके द्वारा लिखे हुए पद भी हैं। तो डोल झूलत है प्यारो लाल बिहारी, पहोप वृष्टि होती, ये सब जो पद हैं ये विशिष्ट पद तो हरिदास के स्वामी श्यामा कुंज बिहारी, तो हरिदास जी के पदों से युक्त बहुत हैं। पूरी पूरी पूर्णमासी पूर्यो है शरद को चंदा देत आशीष हित हरिवंश इत्यादि बहुत से ऐसे पद हमको मिलते ही हैं लीला संबंधी, विशेष करके पौड़ाने के पदों में, मान मान मिलाप के, मान छूटवे के, और भी कुछ अंतरंग लीला विशिष्ट कुंज निकुंज आदि के, लता पतान के, जो भी अपने यहाँ नाव आदि के विहार के सब पद हैं, उनमें भी इन सबों के छाप के पद मिलते हैं। वो क्यों मिलते हैं? क्योंकि ये इस प्रकार से अपने अष्ट सखाओं के संग रहते थे और विशेष करके महाप्रभु जी के चार सखाओं का भी इनके ऊपर वरद हस्त रहा। तो कुम्भनदास जी ने ता समय श्री स्वामी जी को एक पद, पद करी के इनको सुनायो। कुंवरी राधिके तव सकल सौभाग्य सीमा, या बदन पर कोटि सत चंद वारि डारों, खंजन कुरंग सत कोटि नयनन ऊपर बारने करत जिय में विचारों, कदली सत कोटि जघन ऊपर सिंह सत कोटि कटि पर न्योछावर करी उतारों, मत्त गज कोटि सत चाल पर कुंभ सत कोटि इन कुचन पर वारि डारों, कीर सतकोटि नासिका ऊपर कुंद सतकोटि दसनन ऊपर कहे न वारों, पक किंदूर बंधुक सतकोटि अधरन ऊपर वारी रुचि गर्वटारों, नाग सतकोटि बेणी ऊपर कपोत सतकोटि ग्रीवा दूर सारों, कमल सतकोटि कर जुगल पर वारने नाहिन को उपमा जुधारों, दास कुंभन स्वामिनी सुनक सिख अद्भुत सुठान, कहा लो संभारो लाल गिरधर कहत मोहितो ही, लो सुख जो लो लोए रूप छिनु छिनु निहारो। कुंवर राधिके तव सकल सौभाग्य सीमा या बदन पर कोटि सत चंद वारी डारो। सो यह पद कुम्भनदास जी ने गायो। सो सुनी के श्री वृंदावन के संत महंत बहुत प्रसन्न भये और कहे जो हमने श्री स्वामी जी के पद बहुत किए, तामे चंद्रमा आदि की उपमा बहुत दीनी है, परि कुम्भनदास तुमने तो शत कोटि चंद्रमा वारी डारे हैं। तासो कुम्भनदास जी को श्री स्वामी जी आगे जगत में को उपमा देवे योग्य नहीं दिसत है। सो या प्रकार अद्भुत स्वरूप को वर्णन किए पाछे कुम्भनदास जी सो विदा होए के सिगरे वृंदावन में आए। सो ये कुम्भनदास जी किशोर भावना लीला रस में मग्न रहते, सो ऐसे कृपा पात्र भगवदीय है। ये सब जो कुम्भनदास जी के द्वारा इस प्रकार के जो पद लिखे गए हैं, ये सब विशेष रूप से आप विशाखा सखी का प्रागट्य है। इस कारण से तो आपको जितना श्री स्वामी जी के रूप लावण्य का विशेष ज्ञान होगा उतना तो कैसे किसी और को संभव है, क्योंकि आप स्वयं ही श्री विशाखा जी का ही अवतार हैं। और दूसरा खास ये कहना है कि ये श्रीमहाप्रभुजी और गुसाई जी दोनों का सन्निधान जिन्होंने प्राप्त किया है, तो श्रीमहाप्रभुजी भी आप साक्षात श्री ठाकुर जी और स्वामी जी का युगल स्वरूप का ही आप स्वरूप हैं। तो जो प्रकार का परिज्ञान भगवत रूप विषय को श्री स्वामी जी के स्वरूप विषय कुम्भनदास जी को होगा, वो इतर संत महंतों को क्या प्रकार से होगा? तो ये लोग बड़े आश्चर्यचकित हुए, प्रसन्न हुए। से तात्पर्य है कि उनने स्वीकार लिया।
कि हमने तो जितनी भी उपमा श्री स्वामी जी को दी है वो जागतिक और जो हम परिदृश्यमान जगत में जो दिख रही उत्तम वस्तु उसकी उपमा दी है, पर आपने तो जो उपमा दी है वो सारी उपमाओं को वारी डारो, मतलब वो भी कितने प्रकार से, तो कहिए शतकोटि, सौ करोड़ ढंग से भाई सौ करोड़ चंद्रमा के जिनके रूप लावण्य के ऊपर वारे जा सकते हैं, ऐसे आप श्री स्वामी जी हैं। तो आप विचार करो कि जब भगवान स्वयं कोटि कंदर्प लावण्य युक्त हैं तो भाई आपके सामने ऐसी ही लावण्य श्री स्वामी जी आवश्यक हैं। तो वो प्रकार का कुंभनदास जी यहाँ पे स्वरूप निरूपण कर रहे हैं। और एक समय श्री गुसाई जी आप श्री गोकुल में नवनीत प्रिया जी सो विदा मांगी के श्री द्वारका जी पधारवे को विचार किए, सो परदेश में दैवी जीवन के उद्धारार्थ सो श्री गोकुल ते श्रीनाथ द्वार आए के गोवर्धननाथ जी की सेवा श्रृंगार किए, ता पाछे अनोसर कराए के आप भोजन करी के अपनी बैठक में आए के गादी तकियान के ऊपर बिराजे। सो हाँ सिगरे वैष्णव आए के पास बैठे हते। सो बात चलत कुम्भनदास जी की बात चली। तब काहू वैष्णव ने गुसाई जी के आगे यह बात कही, जो महाराज कुम्भनदास जी के घर में आजकल द्रव्य को बहुत संकोच है। सो कहे थे जो घर में परिवार बहुत है, जो सात बेटा हैं और सातों बेटान की बहू हैं और आप स्त्री पुरुष एक भतीजी, सो ताहू में आए गए वैष्णव को समाधान करत हैं और आमदानी तो थोड़ी सी है, जो परासौली में खेती है तामे निर्वाह टेंटी फूलन सो करत हैं। यह बात सुनी के गुसाई जी अपने मन में राखी। ता पाछे जब कुम्भनदास जी श्री गुसाई जी के दर्शन को आए तब दंडवत करी के ठाड़े होए रहे। तब गुसाई जी कहे कुम्भनदास जी बैठो। तब कुम्भनदास जी बैठे। पाछे गुसाई जी सगरे वैष्णवन को विदा करी के कुम्भनदास से कहे, जो कुम्भनदास जी हम श्री द्वारिका के मिस परदेश को जात हैं, तहाँ अनेक वैष्णवन से मिलाप होएगो, सो वैष्णवन ने बहुत विनती पत्र लिखे हैं, तासो अवश्य जानो है, सो तुम हमारे संग चलो। सो भगवदीयन को विरह क्लेश बाधा न करे और भगवदीय को काल आछे व्यतीत होए, सो तिहारे संग ते कछु जान्यो परे, और हमने सुन्यो है जो तिहारे घर द्रव्य को संकोच है, सो कार्य सिद्ध होएगो, तासो तुमको सर्वथा चल्यो चाहिए। तब कुम्भनदास जी गुसाई जी सो विनती कीनी, जो महाराज आपके सामने हमसो बहुत बोलियो नहीं जात है, जो आप आज्ञा करो सोई हमको करनो। इतने में उत्थापन को समय भयो। तब गुसाई जी स्नान करी के श्री गोवर्धननाथ जी को उत्थापन कराई के सेन पर्यंत की सेवा सो पहुंची के आप बैठक में पधारे। तब गुसाई जी आप कुम्भनदास से कहे, जो तुम अपने घर जाओ, जो सवारे घर सो विदा होए के आइयो, राजभोग आरती करके पाछे परदेश को चलेंगे। पाछे कुम्भनदास जी गुसाई जी को दंडवत करी के अपने घर जमुनावता में आए। ता पाछे सवारे घर ते गुसाई जी के पास आए। तब गुसाई जी आप स्नान करी के पर्वत ऊपर पधारी के श्रीनाथ जी को जगाए। पाछे सेवा श्रृंगार करी राजभोग धरी सर भोग सराय राजभोग आरती करी गोवर्धन नाथ जी सो विदा होय के पर्वत के नीचे पधारे। सो अप्सरा कुंड ऊपर डेरा अगाऊ भय हते। तब कुम्भनदास सो कहे जो अब हम अप्सरा कुंड ऊपर डेरा में जाए के सोवेंगे। सो तब सब वैष्णव तथा कुम्भनदास जी अप्सरा कुंड पर आए। तब कुम्भनदास जी अपने विचार करन लागे जो हे मन अब कहाँ करिए, कहिए कहाँ कहिए की होए, प्राणनाथ बिछुरन की वेदन जानत नहीं। या प्रकार विचार करत गोवर्धन नाथ जी को विरह हृदय में बढ़ी गयो। तब श्री गुसाई जी आप डेरा के भीतर जागे। सो जब उत्थापन को समय भयो तब कुम्भनदास जी को श्रीनाथ जी के दर्शन की सुधि आई। नेत्रन सो आंसुन की धारा चली। सो सगरे शरीर में पुलकावली होन लागी। पाछे कुम्भनदास जी डेरा के पास ही एक वृक्ष तारे ठाड़े ठाड़े धीरे धीरे गावन लागे। सो पद राग सारंग में किए, किते दिन वे जो गए बिनु देखे, तरुण किशोर रसिक नंद नंदन कछुक उठत मुख रेखे, वह शोभा वह कांति वदन की कोटिक चंद विसेखे, वह चितवनी वह हास्य मनोहर वह नटवर वपु भेके, श्याम सुंदर संग मिली खेलन की आवत जी अपेखे, कुम्भनदास लाल गिरधर बिनु जीवन जन्म अखेले। यह कीर्तन कुम्भनदास जी ने अत्यंत विरह क्लेश सो गायो। सो श्री गुसाई जी आप डेरा के भीतर बैठी के कुम्भनदास जी को सगरो कीर्तन सुने। सो कुम्भनदास जी को क्लेश श्री गुसाई जी आप सही नहीं सके। सो आप डेरांते बाहर पधार के कुम्भनदास जी की यह दशा देखे जो नेत्रन सो जल भयो जात है, महाविरह करी के दुखी हो रहे हैं। तब गुसाई जी आप श्री मुक्ते कुम्भनदास को कहे जो कुम्भनदास तो मंदिर में जाए के श्री गोवर्धन नाथ जी के दर्शन करो, जो तिहारो विदेश होए चुक्यो, तिहारो विदेश होए चुक्यो, तुम तो मेरे संग नहीं आ पाओगे द्वारका तक, तुम श्री गोवर्धन धर के बिना कैसे रहोगे, तो तुम्हारो विदेश तो हो चुके हो। हरि राय जी अब समझा रहे हैं भाव प्रकाश में, आप आज्ञा कर रहे हैं जो कायते जो ऐसी तिहारी दशा है, जो तैसी दशा वहां गोवर्धन नाथ जी की होएगी, सो कैसे जानिए। जो जैसे गज्जन धावन को श्री अक्का जी ने पान लेवे को पठायो, सो गज्जन को तो श्री नवनीत प्रिया जी के विरह को एक क्षण सयो न जातो, सो पान लेवे को द्वार सो बाहर जाती विरह ज्वर बढ़्यो और सो द्वार पास ही दुकान परी रहो मूर्छा खाई के। और यहाँ मंदिर में आचार्य जी नवनीत प्रिया जी को राजभोग धरे, तब नवनीत प्रिया जी ने महाप्रभु जी से कही जो मेरो गज्जन आवेगो तब मैं अरोगूंगो। तब श्री आचार्य जी सबन सो पूछे जो गज्जन कहाँ गयो है। तब अक्का जी कहे जो पान न हतो तासो गज्जन को पान लेवे पठायो है। तब आचार्य जी कहे जो तुम जानत नहीं, जो गज्जन बिना नवनीत प्रिया जी एक क्षण नहीं रहत हैं, तासो गज्जन को पान लेन को क्यों पठायो। ता पाछे गज्जन को बुलाए के ब्रजवासी पठायो, सो गज्जन को बुलाए के ले आयो। तब गज्जन ने नवनीत प्रिया जी के पास आए कहो जो बाबा अरोगो। तब श्री नवनीत प्रिया जी अरोगे। सो गज्जन बिना आप विरह करी के बैठे रहे। सो यह आचार्य जी की मर्यादा है, मार्ग, मार्ग की मर्यादा है।
तो जो जो जैसो sevak को एक चित्त सो स्वामी के ऊपर अनन्य भाव होए, तैसे ही स्वामी को दास विषय विशेष sevak के ऊपर होए। भगवान अर्जुन के प्रति यह आज्ञा करे हैं, जो ये यथा माम प्रपद्यन्ते तांस तथैव भजाम्यहम। तासों श्री गुसाई जी आप कुम्भनदास जी से कहे, जो जैसे तुम यहाँ श्री गोवर्धन नाथ जी के लिए विरह दुख करत हो, तैसे ही वहां श्री गोवर्धन नाथ जी भी तिहारे लिए विरह दुख करत हैं। तासो तुम बेगी जाए के गोवर्धन नाथ जी के दर्शन करो, तिहारो विदेश हो चुक्यो। या प्रकार श्री गुसाई जी ने कुम्भनदास को आज्ञा दीनी, तब कुम्भनदास को रोम रोम शीतल हो गयो। तब मन में प्रसन्न होए गुसाई जी को दंडवत करी बेगी अप्सरा कुंड ते दौरी के गोवर्धन नाथ जी के मंदिर में आए। ता समय उत्थापन के समय दर्शन कियो, किवाड़ खुले। तब कुम्भनदास जी ने यह पद गायो, सो नट राग में उत्थापन में गायो, जो पे चौप मिलन की होई तो क्यों रयो परे सुनी सजनी लाख करे किन कोई, जो पे विरह परस्पर व्यापे तो कछु जिय बने, लोक लाज कुल की मर्यादा एको चित न गिने गिने, कुम्भनदास जिही तन लागी और कछु न सुहाए, गिरधर लाल तोय बिन देखे छिन छिन कल्प विहाय। यह पद सुनी के गोवर्धन नाथ जी प्रसन्न होए के कुम्भनदास को कहे, जो कुम्भनदास मैं तेरे मन की बात जानत हूँ, जो तू मेरे बिना रही नहीं सकत है, तैसे ही मैं हूँ तो बिना रही नहीं सकत हूं तो बिन तासो अब तू सदा मेरे ही पास रहेगो। तब कुम्भनदास जी ने बहुत प्रसन्न होए के साष्टांग दंडवत कीनी और हाथ जोड़ के कुम्भनदास जी ने गोवर्धन नाथ जी से विनती कीनी, जो महाराज मोको यही चाहिए हतो और यही अभिलाषा हती जो तुमसो बिछोयो न होए। सो कुम्भनदास जी ऐसे कृपा पात्र भगवदीय हते। आइए मैं और आप आश्रय का पद करें और श्री कुम्भनदास जी से तथा श्री गोवर्धन धर से उनके चरणारविंद में विज्ञप्ति करें कि हमको भी इसी प्रकार का प्रभु के दर्शन का सर्वदा आग्रह बना रहे और आप ऐसी ही कृपा करें कि हमको बारंबार ऐसी ही उत्कंठा जगे कि हम कब अपने प्रभु के सन्मुख हों। दृढ़ न चरणन केरो भरोसो, दृढ़ न चरणन केरो, श्रीवल्लभ नख चंद्र छटा बिन, सब युग मांझ अंधेरो भरोसो, दृढ़ न चरणन केरो। साधन और नहीं आ कली में, जासो हो ये निबेरो, सूर कहा कहे द्विविध आंधरो, बिना मोल को चेरो भरोसो, दृढ़ न चरणन केरो भरोसो। श्री गोवर्धन नाथ की जय, श्याम सुंदर श्री यमुने महारानी की जय, श्री वल्लभा।